नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूं मनीषा। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि आज हम आपको बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी बातें बताएंगे कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में आपके बहुत काम आएंगे। आप यूं कह लीजिए कि आपके घर गृहस्थी में काम आने वाली बहुत सारी ऐसी छोटी-छोटी बातें हम आपके साथ शेयर करेंगे जिससे आपको काफ़ी धन लाभ होगा, माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। बहुत सारी जो छोटी-छोटी प्रॉब्लम्स आपको फेस करनी पड़ती हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। और दोस्तों ये जो छोटी बातें होती हैं आपको अपने बच्चों को जरूर सिखानी चाहिए। जो हमारी आने वाली जनरेशन है उन्हें इन सभी बातों का पता होना चाहिए, क्योंकि देखिए अभी जो मॉडर्न युग चल रहा है, बहुत सारे लोग अपने आप को मॉडर्न कहते हैं, मॉडर्न कहते हैं, लेकिन इन सभी बातों को हम भुलाते जा रहे हैं और जिसके कारण हमें बहुत सारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन फिर भी लोग सोचते हैं कि ये सभी फिजूल की बातें हैं, दकियानूसी बातें हैं। तो आप इसे इग्नोर ना करें, इसे आप ध्यान में रखें और अपने बच्चों को इसका मायने सिखाएं, इसका जीवन में क्या अहमियत है उन्हें जरूर बताएं। तो चलिए हम अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। और दोस्तों यदि आप कोई ज्योतिषी सलाह चाहते हैं तो आप लिंक में एक व्हाट्सएप नंबर होता है, उस पर मैसेज करके सभी डिटेल्स जान सकते हैं और अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और अपना ज्योतिषी सलाह आप ले सकते हैं। जैसे बहुत सारे लोगों के पास अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं होती है तो आप अपने बच्चों के डेट ऑफ बर्थ से भी अपना भविष्य जान सकते हैं, अपने बच्चों का भी जान सकते हैं, या फिर आपके पास अपनी पत्नी की डेट ऑफ बर्थ सही हो तो उससे भी आप आकलन करवा सकते हैं। तो चलिए हम अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों आपको कभी भी अपने बालों को खड़े होके नहीं बनाना चाहिए। जब भी आप बाल बनाएं तो एक स्टूल पे बैठ जाएं, उसके बाद अपनी चोटी को बनाएं, या फिर आप अपने बच्चों की चोटियां बना रहे हैं तो बैठ के ही बनाना चाहिए। खड़े होके कभी बाल नहीं बनाना चाहिए और ना ही कभी भी खड़े होके अपना श्रृंगार करना चाहिए। ऐसा करना अशुभ माना जाता है। तो आप जब भी श्रृंगार करें तो किसी स्टूल पे या फिर किसी बेंच पे बैठ के ही अपना श्रृंगार करें। अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी ड्रेसिंग टेबल मिलता है तो उसके साथ में एक छोटा सा स्टूल भी मिलता है, तो वो इसीलिए मिलता है कि आप जब भी अपना श्रृंगार करें तो आप जरूर बैठें, खड़े होकर श्रृंगार नहीं करना चाहिए। और साथ ही आपको ध्यान देना है कि जब आप अपने बालों को बनाएं तो टूटी हुई कंघी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। अगली ध्यान देने वाली बात है दोस्तों कि जब भी आप भोजन करें तो आप भोजन रोटी को जब भी खाते हैं तो दांतों से काट के नहीं खाना चाहिए, या फिर ब्रेड को आप जब खाते हैं हमेशा पहले उसे हाथों से तोड़ें, उसके बाद खाएं। दांतों से काट के रोटी खाना या फिर ब्रेड खाना अशुभ होता है, ऐसा करने से दरिद्रता आती है। तो आप अपने बच्चों को भी ये सिखाएं और स्वयं भी ऐसा ध्यान दें कि जब भी आप खाएं तो रोटी को हाथों से तोड़ के ही खाना शुरू करें। और एक चीज़, जैसे बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम होती है कि आपके घर में धन की बरकत नहीं होती है, हमेशा तंगी का माहौल बना रहता है, आप जितने पैसे कमाते हैं ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है, बचत बिल्कुल नहीं होती है। तो आपके घर में बरकत बनी रहे, माता रानी की कृपा रहे, तो इसके लिए एक कार्य आपको हमेशा करना हो, होना चाहिए। आप जब भी अपनी सैलरी पाएं, जैसे कि अभी तो ज़्यादातर लोगों की सैलरी बैंक में ही आती है, तो जब भी आप सैलरी पाएं, सैलरी का दसवां हिस्सा, कायदे से तो दसवां हिस्सा आपको दान करना चाहिए, लेकिन ऐसे बजट में नहीं हो पाता है अभी बहुत सारे लोगों का। तो आप सैलरी का कुछ हिस्सा, जैसे आप सौ रुपये कमाते हैं तो उसमें से करीब पाँच रुपए आप निकाल के हमेशा भगवान के लिए या फिर गरीबों के लिए, मतलब एक गुल्लक आप बना लें, उसमें आप उसे स्टोर करते जाएं, या पर डे आप एक रुपए ही उसमें डालते जाएं। ऐसा करने से एक दिन महीने में, छह महीने में आपका जो गुल्लक भर जाएगा, उसके बाद उस गुल्लक से आप कुछ अनाज, कुछ फल, कुछ मिठाइयाँ खरीदें और गरीबों में बांटें। ऐसा करने से आपके घर में माता रानी की कृपा आती है। दोस्तों, ये जो छोटे-छोटे उपाय मैं आपको बताती हूँ ना, इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है। आपको अपने घर की रसोई का बना हुआ जो भोजन है, आप जब भोजन बनाते हैं तो उसमें से कुछ हिस्सा दूसरों को जरूर खिलाना चाहिए, आपके परिवार के अन्य लोगों को। जैसे परिवार के लोगों को तो हमें खिलाना ही है, परिवार से अन्य लोग, जैसे आपके घर कोई मेड आती है या फिर आपके ऑफिस में कोई आपका फ्रेंड है, कुछ भी है, तो आप उसे छोटा ही बाइट आप दें, थोड़ा ही दें, लेकिन आपको अपने रसोई में बना हुआ भोजन कुछ हिस्सा आपको दूसरे को जरूर खिलाना चाहिए। यदि आपको कोई नहीं मिलता है तो आप अपने पहला निवाला, जब भी आप भोजन करें तो जो पहला निवाला होता है, आप एक बाइट निकालते हैं खाने के लिए, उसे आपको किसी पक्षी को, किसी जानवर को, किसी चिड़िया को जरूर निकालना चाहिए। आप भोजन करें, पहला निकाल के साइड में कर दें, उसके बाद जब आप लंच कर रहे हैं या फिर टिफिन कर रहे हैं तो उसके बाद आप बाहर निकाल के आसपास के एरिया में उसे आप फेंक दें, जहां से कोई भी जानवर आके उसे खा सकता है। ऐसा करना बहुत ही लाभकारी होता है, तो आप इसे जरूर ध्यान में रखें। दूसरा दोस्तों, भगवान से जुड़ी बहुत अच्छी बात है कि आप अपने पूजा मंदिर में जो भगवान को आसन देने के लिए बिछाते हैं, तो वहाँ पे जैसे बहुत सारे लोग पेपर बिछाते हैं या फिर आप जो ऐसे कागज होते हैं रंग बिरंगे, जैसे पतंगी कागज कहा जाता है, उसे भी लोग बिछाते हैं। लेकिन आपको एक कपड़ा जरूर बिछाना चाहिए, जैसे कि भगवान को आसन देना कहते हैं। तो आप एक लाल रंग का कपड़ा अपने भगवान के मंदिर में जरूर बिछाएं। ऐसा करने से आप भगवान को आसन देते हैं, यानी कि रहने के लिए स्थान देते हैं, और साथ में फूलों का भी आसन आपको प्रतिदिन जब आप फूल चढ़ाएं तो एक फूल आप उन्हें प्रसन्नता के लिए देते हैं और एक आसन के लिए जरूर सामने आग्रह आप जरूर किया करें।
तो ये छोटी-छोटी बातें होती हैं लेकिन बहुत ही शुभ होती हैं। इसी प्रकार से आप अपनी तिजोरी में जो भी धन रखते हैं, कैश रखते हैं, उसमें आपको नीचे एक लाल कपड़ा जरूर बिछाना चाहिए। धन और कैश रखने के स्थान पर माता लक्ष्मी का वास होता है और वहां पर भी हमें माता लक्ष्मी के आसन के लिए एक लाल या पीले रंग का कपड़ा जरूर बिछाना चाहिए। इसी प्रकार से आप अपने पॉकेट में जब भी आप, अ, पैसे रखते हैं, अपने पर्स में प-, पैसे रखते हैं, तो यदि आपका बरकत नहीं हो रहा है, आपका धन संचय नहीं हो रहा है, तो आप एक लाल रंग की पोटली तैयार करें। लाल रंग का जो, अ, आप चुन्नी भी ले सकते हैं या फिर लाल रंग का कपड़ा जो हम भगवान को नवरात्रि के दिनों में अर्पित करते हैं, चौकी पे बिछाते हैं, उसमें से आप ले सकते हैं और उसकी एक पोटली तैयार करें और उसमें जो डोरी आप लगाएंगे वो पीले रंग की होनी चाहिए। लाल और पीला रंग बहुत ही शुभ होता है। ऐसा कहा जाता है कि जो लाल रंग होता है वो माता लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय होता है और जो पीला कलर होता है वो भगवान विष्णु को कल, बहुत ही प्रिय होता है। और जहाँ पर भगवान विष्णु, अ, रहते हैं वहाँ पे माता लक्ष्मी स्वयं आती हैं। तो इस तरीके से लाल और रंग, पीले रंग का मिक्सचर आप पोटली बना के रखेंगे और उसमें धन संचय करेंगे तो आपके घर में बरकत बनी रहती है। तो ये आप एक बार जरूर आजमाएं। और दोस्तों एक बहुत अच्छा उपाय याद आ रहा है। कई लोगों की समस्या होती है कि कर्ज मुक्ति से उन्हें निजात नहीं मिलती है, कर्जा उनके ऊपर लदता जाता है। यदि आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो आप एक उपाय जरूर करें। आपको करना क्या है, शनिवार के दिन आपको ये उपाय करना है। एक मिट्टी का घड़ा ले लें, छोटा सा ले लें, और जैसे कुल्हड़ होता है आप वो भी ले सकते हैं। उसके अंदर सरसों का तेल डालें, जितना भी तेल आ जाए आप इतना बड़ा सा कुल्हड़ लें, उसके अंदर सरसों का तेल डालें और उसे मिट्टी के बर्तन से ही आपको ढकना है, ठीक है। और फिर उसे आटे से पैक कर दें, बिल्कुल पैक हो जाना चाहिए, सील कर दें। और फिर किसी नदी या तालाब के पास जाएं और वहां पे खड्डा खोद के उस मिट्टी के पात्र को, जो सरसों का भरा हुआ तेल है, उसे जमीन में दबा दें और ऊपर से मिट्टी डाल दें। ध्यान रखें, जो उससे मिट्टी को खोदने के लिए आप कोई औजार ले जाते हैं, जिस चीज से भी मिट्टी आप खोदते हैं उसे वहीं पे फेंक के आना है, घर लेके वापस नहीं आना है। ऐसा यदि आप 2 से 3 शनिवार भी करते हैं तो आपको काफी राहत मिलती है। तो ये आप जरूर करें यदि आपको कर्जे से राहत नहीं मिल रही है। आगे हम बढ़ते हैं। आपको 40 दिनों के अंदर अपने बालों को जरूर कट करवाना चाहिए। जैसे हेयर कट करवाते हैं, चाहे महिला हो या पुरुष हो, 40 दिन के अंतराल पे एक बार आपको अपने बालों में कैंची जरूर लगवानी चाहिए। और साथ ही और एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि आप जब भी सोएं या आपके बच्चे सो रहे हैं तो पेट के बल नहीं सोना चाहिए। ऐसा करने से आपके स्वास्थ्य पे भी, अ, उसका प्रभाव पड़ता है, आपकी आंखें बहुत कमजोर हो जाती हैं। यदि आप लगातार पेट के बल सोते हैं या फिर पेट के बल लेट कर पढ़ाई या लिखाई करते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए।
तो इस बात का ध्यान अवश्य दें। साथ ही दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि आप जब भी भोजन करें अपने घर में, ज़्यादातर ये गलती महिलाएं करती हैं। क्या करती हैं कि पूरे घर के लोगों को खाना परोसती हैं, खिलाती हैं और जब स्वयं खाना खाती हैं उसके बाद वो जो खाने की थाली होती है, ज़्यादातर लोग वहीं पे टेबल के नीचे, सोफे के नीचे या फिर बेड के नीचे रख के वहीं पे महिलाएं सो जाती हैं। तो ऐसी गलती आप बिल्कुल भी ना करें। पहली बात तो जूठा बर्तन आपको इधर-उधर घर में बिखेर के नहीं रखना चाहिए। जूठे बर्तन बर्तन को एक साथ आप स्टोर करके रखें, हो सके तो उसमें पानी भर के रखें। और साथ में आप ये भी ध्यान दें, खाना खाने के बाद कभी भी आपको अपने सोफे के नीचे, बेड के नीचे कहीं भी इस तरह से जूठे बर्तन रख के आपको नहीं सोना होता है, ये आप जरूर ध्यान दें। अगली बातें हैं दोस्तों कि आप जैसे कि हमें इस संसारिक जीवन में जीने के लिए बहुत सारे ऐसे कार्य भी होते हैं जो हम चाहते हुए भी मतलब नहीं चाहते फिर भी हो जाता है। जैसे कोई भी अनैतिक कार्य आपसे गलती हो जा रही, कोई भी कार्य है और आप उससे बहुत ज़्यादा आपको गिल्टी फील हो रही है, आप प्रायश्चित करना चाहते हैं और आप कर नहीं पा रहे हैं, तो ऐसे में आपको करना क्या है कि करीब छः महीने में, एक महीने में आपको अपने सिर से एक पानी वाला नारियल लें और अपने सिर से एंटी क्लॉक वार के आपको किसी भी देवी के मंदिर में अर्पित करना चाहिए। यदि अष्टमी तिथि हो तो बहुत ही शुभ है। ऐसा यदि आप लगातार एक नियम बना लेते हैं कि महीने में एक बारी आपको पानी वाला नारियल अपने सिर से वार के मंदिर में रखने की आप ये प्रथा बना लें। आप अपने परिवार के लोगों को भी ऐसा सिखाएं। ऐसा करने से जो भी आप पाप करते हैं, जो भी आप अनैतिक कार्य करते हैं, कोई भी आप गलती करते हैं भूल से, ये नहीं कि आप जानबूझ के करें और इस तरह से प्रायश्चित करेंगे तो आपके पापों का जो है माफ़ हो जाएगा, भगवान आपको माफ़ करेंगे, ऐसा नहीं है। जैसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि हम किसी को के बचाव में आके करते हैं या फिर बहुत सारा ऐसा चीज़ है, आप समझ लें। तो आप इस तरह का ये नारियल वाला उपाय करें, बहुत ही शुभ होता है। दोस्तों दोस्तों मान लीजिए आप किसी महत्वपूर्ण कार्य के लिए जा रहे हैं और आपका कार्य नहीं बन रहा है, बार-बार आप प्रयास कर चुके हैं, तो एक बार आप जब भी घर से निकलें तो थोड़ी सी काली मिर्च आप अपने मुंह में दबाएं और उसके बाद कार्य पे निकलें, देखें आपका कार्य बिल्कुल ही पूरा हो जाता है। यानी कि आप जिस कार्य के लिए बहुत दिनों से परेशान हैं, आपका कार्य नहीं हो रहा है, काली मिर्च का एक दाना मुंह में रख के जाएं और जब भी आप पहला कदम घर से बाहर निकालें तो उस दाने को आप क्रश कर लें, यानी दांतों से कट करके फिर आप निकलें। ऐसा करने से आपको बहुत ही जो लाभ होगा मिलता है, यानी आपका कार्य हंड्रेड परसेंट बनने लगता है। एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि आप जब भी अपना पजामा, अपना पैंट, अपनी सलवार पहनते हैं तो सबसे पहले उसमें दाहिना पैर डालें। जैसे सभी लोग अपना पैंट सलवार जो भी पहनते हैं उसे आप दाहिना पैर यदि डालेंगे तो अच्छा होता है, शुभ माना जाता है। दोस्तों अगली महत्वपूर्ण बात कि जैसे हमारे हिंदू धर्म में मेहमान को भगवान का दर्जा दिया जाता है, मेहमान भगवान स्वरूप होते हैं और हम सभी उनका आदर भी करते हैं। हमारे मिडिल क्लास में तो ऐसा होता है कि जब भी कोई नई चीज़ें आती हैं तो आपने अक्सर सुना होगा कि ये रख दो मेहमान के लिए है, अभी ये तुम्हें नहीं लेना है, ये पहले हम मेहमान के लिए रखते हैं। जब भी हमारे घर कोई नई चादर आती है, नई कोई क्रॉकरी के सेट आती है या फिर आप कप लेके आते हैं, तो अक्सर माएँ यही कहती हैं ना कि आप इसे रख दो, मेहमान आएंगे फिर उनके लिए हम निकालेंगे। यानी कि हम मेहमान को भगवान का दर्जा देते हैं, उनके स्वागत के लिए अच्छी-अच्छी चीज़ें हम स्टोर करके रखते हैं और उनके इंतज़ार में कि जब भी हमारे घर मेहमान आएंगे तो हम ये चीज़ें उन्हें देंगे। तो मान लीजिए आपके घर जो मेहमान आते हैं आपसे संतुष्ट नहीं रहते, आपसे खुश नहीं रहते हैं, तो एक ये टोटका करके आप देखें। तो आपको करना क्या है कि आपके घर जब भी मेहमान आए तो आप उन्हें उत्तर की दिशा में बैठाएं या फिर उत्तर पश्चिम की दिशा में बिठाते हैं तो आपके जो मेहमान होंगे वो हमेशा आपसे खुश रहेंगे, आपके साथ आर्ग्यू नहीं करेंगे, आपके बातों से सहमत होंगे। यानी आप उनकी बातों से सहमत ना हो के आपकी बातों से सामने वाला जो गेस्ट होता है वह खुश रहता है, वह आपको सम्मान देता है। तो इस प्रकार से यदि आपके मेहमान भी आपसे रुष्ट रहते हैं तो आप उन्हें हमेशा उत्तर दिशा में या फिर उत्तर पश्चिम दिशा में बिठाने की कोशिश करें। घर की उन्नति के लिए भी आपको एक काम हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि कभी भी आपको सूर्योदय के बाद सोना नहीं चाहिए। हमेशा सूर्योदय से पहले उठने की कोशिश करें या फिर सूर्योदय के साथ में ही उठें। सूर्य सिर पे चढ़ जाता है उसके बाद आप उठते हैं तो भी धन हानि का संकेत होता है। मान लीजिए आप किसी जॉब में हैं, आपकी नाइट ड्यूटी है तो एक अलग बात हो जाती है, वरना आप हमेशा इस बात का ध्यान रखें। आपको अवसर मिले तो आप शिव मंदिर में कच्चा दूध जरूर अर्पित करें। शिव मंदिर आप जा रहे हैं तो थोड़ा सा कच्चा दूध उसके अंदर जल मिला के भगवान शिव पर यदि शिवलिंग पे अर्पित करते हैं तो इससे आपको मानसिक शांति मिलती है, भगवान शिव की प्रसन्नता प्राप्त होती है, साथ ही माता लक्ष्मी की कृपा भी आपको प्राप्त होती है। तो आप ऐसा जरूर किया करें। दोस्तों, इस तरीके से इन छोटी-छोटी बातों का यदि आप ध्यान रखते हैं तो आपके जीवन में सुख समृद्धि आती है, आपके परिवार में मानसिक शांति बनी रहती है, खुशियां आपके घर दौड़ी चली आती हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब जरूर करें नए वीडियोस के लिए। Thank you.